अब और बंजाब के वेद प्रकाश अब और बंजाब के वेद प्रकाश अब बंजाब कारन मुकद्रान दा, उगनवाले उग पेंदेले पाड के सिनना पत्रान दा सासेकाल जी, मैय रूपी शरमा थवड़े सारे आंदा स्वागत करदा प्रोग्राम गालबा विद भुलाकार देवेच ते अज मेरे इना ओश शक्सियत जिना ने बाबा नजमी दे इना शब्दान अब और वर्गे बाडर एरिये देविच उठके मुंबई वर्गे सुपिया देशेर देविच सही जाके इस्ताफित केता ते उना नो सच करके दिखाया अज साथ इना सूडिय देविच मुफिद धन्ती दो अरते सवाल है, मंगन वाली सारे दुनिया, देवन वाला, बोल फकीरा, लाली इलाफ। तो मेरे फादर साहब को उस बस्ती में अलू की नाम से पुकारते थे निक नेम बोलते हैं निक नेम अलू तो मैं थर्ड क्लास में जब 1981 में दमुदर सर ने मुझे डांस कराये गाने पे जाको रखेशाहियां मार से के ना कोई जी वालना बाका कर से के जग वेरी होई तो उस गाने में मैंने फर्स टैम उस्टेज पे जब चड़ा तो गाना उसके अंदर अल्ला रखा कोई वर्डिं अल्ला रखा फिर वो कहता है अल्लूपा लड़का अल्ला रखा में टांस करता था तो वह सब्च जब मेरे थार्ड क्लास में बढ़ता था जब मेरे साथ जूड़ गया गुर्णाने स्कूल के अंदर और वह ऐसलिए जुड़ा कि क्या मता मालगी ने इस बलंदियों को च् अधर बताव टैच हुआ वाज अल्ला वन गया वेद प्रकास अल्ला तो एंदा मतलब अपा एगल कह सकते हैं अभी हो अल्ला दी मर्जी ना जोए जी अल्ला वेद प्रकास जीनुए किस अपूरन अल्ला शब्द जो तो मिले या ते अल्ला नूँ उस मुकाम नू मेंटें किस आदमी ने थोड़ी बहुत है या मैं दूसरे शब्दां पुचाता था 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 पिछोकड किस तरह से मम्मी पापा बहुत एक गुरीव मतलब रिवार से थे जुश्दूर आदमी थे लेकिन वह बहुत मैंनत करके मुझे पढ़ाना जा रहे थे पूरे हम दो बहन भाई करते थे साथ में हमें वह चाते थे आप पढ़के हमारी गरिवी को दूर कर सको लेकिन उनका जोर तो पढ़ाई की तरफ था लेकि मेरा कुछ माइंट जब बच्पन से कुछ अलग चर रहा था कुछ ऐसा अलग करूं कि जिससे मैं अपना नाम भी कमा जाओं और गरिवी द देगा है जो अनुरा देगा जाना सिकांट यजा उनको उंगली फाट किल दघाती ते तो मैं उनके शोटा भथ हुआ थे निक रहता था क्योंकि सबीकर चाचे पसंद होते हरा तो चाचाई के साथ ज़्यादा गोंता तो मेरे को चाचा जी हर जहां परद लेकर जाते तो इसको आगी करने के लिए मेरे चाचे जी का बहुत है उन्हों नहीं मुझे मतलब थुड़ा डांस या म्यूजिक जहां से मिला मेरे को तो मेरे चाचाचा जी है आज तो रहने हैं इस दुए में तो उनकी देने मुझे चाचा जी ही थुड़े गुरु ने तक गलत नहीं है वे जी गल्ला पाता था सिल्सला इसे तरह जाई रखते हैं मैं चाओंगा है कि फैंबली बारे भी थुड़ा मतलब बेटा भी ऐसे लाइन दे विच्छा है और फ सब्संडर तरहाँ जेब सब्सेब्स आपको स्टार्डिक से सब्सेब्स एए इस टिटू से नाम अला जुड़ा तो अच्छे होता रहा जिर्ला कि मैरि मैयरे मैरे जूई सर में आर जो मेरी मेरी जूँए बढंब दो इस लिए तो तो तुकर उसा हुआ हमारे गर मैं बग मुझे जिसका नाम पुछार्थ काल रहा है उसको मैं सोचने लगए मैं जो कमी मेरे अंदर रही है जो मैं कुछ ना कर पाया तो मैं इसको कराने के कोशिश करूगा जिब भी था तो उसको अपना सारा ग्यान है और हर चीज की उसको देने लगए नोलेस डांस में तो दिरी द दू बिना तो यह नी कहना मम्मी तुद्दू बोलता था पापा के साथ रहना पसंद सोना पापा के साथ गूमना पापा के साथ तो बच्पन से मेरे चाहत जुड़ा रहा हूं फि 2006 में दूसरा बेटा वाल मोग्स उसका भी मैं चाहता था जान करूं लेकिन वो थोड़ा म में तो मैं उसको अठक स्पोर्स में रखना चाहता हूं बड़ा पुर्शारत काल रहा तो वो मुझे अपनी लेंग में रखा हुआ है कि जो आज पहले तो मैंने चार-पांच साल बंबे में रखा उसको प्रभु देवा की डांस क्लास में टीच किया उसने फिर बिटो सिं अपनी हमां तो उसके अंदर मतलब कोच काम कर रहा है जूंबा टीचर का जो कि जूंबा अपनी कोर्स पूरा किया है जो कि हिंदुस्तान के अंदर 40-50 सी परसन ने किया हुआ है उसके अंदर में मेरा पुर्शारत बेटा भी है और हो मैं चाहूंगा कि कभी भी अबोर में तो अबोर बालों को भी उसका नुट्व उठाना पड़े अभी क्या जूंबा है क्या रूमिक्स है हम भी सीखना चाहिए मैं एकल कह सकता है भी बहुत जल्दी है वोरने लुपा डांस भी देखना में ले जूंबा डांस जूंबा एकसरसाइस क्या है जी यस सब अलाजी बूगी-बूगी एक डांस दुनिया देविच बहुत बड़ा ना दोजार आठ देवेच बूगी-बूगी जितना तहीं लोकां दियो मिद्दा भी थोड़े तो बहुत ज़्यादा वद्या लिया पर उस तो बाल एक बहुत बड़ा गैप भी असी देखना में जो असी ए में 2001 में ही बूगी-बूगी में अंदर आया था क्योंकि एक रियल्टी शो सबसे पहले यही शो था पॉली टैनर्ट देखा जाता था वो 2001 में मैं जब अपना ग्रूप के साथ गया उसके बाद में 2007 में मैं 2nd runner-up पर रहा था बाद में 2008 के लिए में जो कूल आया उसमें मैंने कोमेडी एक्ट किया था जिसकर मिटन दादा जी जहसते कि जिसके अंदर जो विनर होगा उसको फिलम मिलेंगी फस्ट फॉरवर्वर्ड मूवी थी उसके लिए मुझे चुना गया सबसे पहले हां उस शो के अदर सबसे ब सबसे पहले चुने जाते इस फिलम के लिए तो मुझे प्राउड फिल होता है लेकिन जब वो जो 2008 का विनर हुआ हुआ और आपने बीच में बोला था कि 8 और 18 बीच में गया मैं घूम हो गया एक जस्ट बंदे का अंदर थोड़ा सा आ जाता है कि मैं बुगी बुगी बिन अपने ही लाइफ में जीने लग जा शेयर के अंदर लेकिन मैं नहीं चाहता कि मैं यह नाप लेकर जीना चाहूंगा बंद अपनी जिमीं से जुड़ा रहे तो अच्सी बात है और मैं हमारे दर्सक देख रहे हैं इसों को उनको भी बोलना चाहूंगा कि मेरा जो गैप हु आप लोग भी असाना करें तो मैं लोगों को और मेरे जो पपलिक और दर्सक को यह बोलना चाहूंगा कि अपना मकाम बना करके और अपनी लाइंड को पकड़िकर रखिया अलागी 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 मेरा जड़ा स्वाल जी तवड़े ऐसे गालना से बंदी सी जदो ऐस तर किरन बंदा थोड़ी लाइफ देवेच बन के आजीने तो उन्हों दिखाया कि नहीं जो लाइट उसी चुनी है तरहसल बनी ही थोड़े आसनी तो कौन शक्स सी या उस वक्त थोड़े दिल ते की बीती से सार मेरी ही वाइफ थी उन्होंनों ही मज़े गाइड किया उसने का बापस अपने स्टे को बनाने के लिए जिल्जान से फुल मेहनत गी मैंने एज फैक्टर में देख रहा कि मैंने यह जोस तरहा नहीं, ऊपर उथना है उपर उथना है और उथना है तो उथना है 마음에 लिए अट थिक कष्ण दुरम है कोन भी लग जाते है पसीना है किस तरह अंदर तुसी बच्चेया में किनामा मुकाम देन दी कुशिश काते हो ताकि यह तोड़ा सफर हो रगे जारी देगा इसके अंदर बच्चे अच्छी लेवल की डांस और फिटनेस के लिए आएंगे और अपना अलाव उठाएंगे इस चीज़ के हम क्या जा रहे हैं कि इसके अंदर जो जैसे अब मेरे बेटा जूंबा का कुछ कोर्स कर रहा है पौरम में कर लिया उसने कुप्लिट अब हो जाएं उस तरह से हम अभूर वालों को एक गिफ्ट के तोर पर देना चाहेंगे मतलब डांस के तोर पर ला लो तो या फिर उसको जिसको बोलते है कलब बना दिया जाए या फिटनेस का सेंटर को लिए उसके लिए उसके लिए लगा लिए बच्चे स्टेज पर नहीं प क्या चीज है वो सब चीजों पर ले बता देंगे कि मेरे टैब पर मैंने सिखा यह जहां तक पहुचा हूं किसी सीख नहीं पाया मैं क्या पता इसलिए लेट हूं इस करके लेट हुआ मैं जी वो मकाम में से लेट मिला होगा क्योंकि बोलते है कि जी को भी आपको कोई गाइनेस करने वाला नहीं मिलागा जब तक आप आगे नहीं चाहाँ तो खुद नहीं मैंने वल्दे खुद ही मेहनत करा गया और खुद इस चैगल को आगे बदाता ग जी अलागी कलर चैनल बोट वर दना व्स को अगाउस दोड़ डानस दीवान तो अगलर चैनल जे प्रोग्रम दास दिवाने ते अना फाइनलिस्ट बनना औस तो बाद ओस शक्सिया दे वुआ अपनी तरीफ सुनन जिंदा सारी दुनिया मैंकमां की एडिया लेट बोथ फ सर एक तर डांस क्वीन हूं अपने इंडिया दी और दूसरा जैसे की बोलेगा तर गोविंदा जी और यही हूं हमारे बोलीबुड में क्या वर्ल्ड में मतलब फेमस है अपने डांस को लेकर जैसे मादू जी ने मेरा फस्ट पर्फॉमस जो मेरा इस कलर टीवी के अंदर जै जो डांस के वारे बनाते दे रही है उन्हें मेरा इक पर्फॉमस रखा और वो जो बेस्ट पर्फॉमस हुआ मेरा पर्फॉमस हुआ और इतना फेमस हुआ मतलब इसक तेरा तरफ आगे उसको स्टूडियो रांड बोलते हैं जो कि पहला ओडिशन से होता है टीवी पर आने वाला जी वो मेरा रखा हुआ था और जो मेने इसमें वावा लूटी और जो मादू दिखसित खड़े हो गए और मेरे साथ डांस के अजगाने में एक ड्रिम मतलब जी ड्रिम जैसा मैं सोच मैं स्टेज में करना था भी उनके पास डांस कर रहा हूं इदर मेरे साथ बड़े-बड़े स्टार्ज डांस कर रहे हैं वो मेरे साथ खड़े और मैं मतलब फील क्या कर रहा हूंगा आप सोच नहीं सकते हैं तो भी हम फिल्मों में और गानों इनके गानों पे डांस करते है इनके गानों पे हमने सब कुछ देखते रहा है और वो आज पहले तो मेरी तारिफ करके आई और स्टेज पर किती हम नहीं हुजे आपके साथ डांस करना है अब है नहीं पहले तो मतलब मैं अभी तक वी उस सपने में मैंने चार मेंने पांच मेने डांस दिवाने में बताए लेकिन उस ‫लेडिज में जब भी मेरा का डांस प्रवोमस किया तो ख़डी होकर तालीम हा रही है और City बजाई है और विर को नाम दिया वैड जकास तो मैं भ तरह बेटे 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 वेवस सान्म भी देखना हो में सकती जरूर मिलेगी सर लेकिर उसके लिए हमें बुर्थ बड़ा श्पेस चाहिए थोड़ा वो जी फिर भी हम बेटे बेटे क्या है कि वह जो वेवस आद में दखा हुआ करके यह चीज़ मेरी बोडी में से क्याता है आओ देखने है थाड़े हो सफर निया कुछ तर्पिया है कुछ तर्पिया है कुछ तर्पिया है यह सर्थ यह जी बाकी जड़े मूव देखे का थवड़ा फैन क्यों नहाएगा एक होर जड़ी काल सी थवड़ा एक वीडियो आया सी रवीना तंदन जी देना चेड़ा बहुत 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 वेमस होया थे मैंनू जित्वता तक सुनना एचाया अभी 29 29 मिलियन दे व्यूज हो चुके हैं तुसी कुंदे बार कुछ दसना चाहों सार रविना तंदन जी अमरीका में कहीं हुए कि यही डांस यह बला भी चल रहा था वी दिभाया जिसके आपके एए क्लिप यही डांस उन्हें वहां अमरीका में देखा और वहां से वहां के लो के हो चुका है तो मुझे बड़ा फ्राउड फ्री ले रहा है कि मैं इस लिए में पहुच गया और विनेटर ने जी ने यही कहा था कि बड़ी-बड़ी फिल्मों को इतना बड़ा ही नहीं मिलता जी जो कि आपको एक कल्ले को यह पांट-सात मिंट का डांस आपका हीट मिल प्राउड भी देख्या तो तुसी कमेडी जेड़ा है उन्दा पुट बहुत रखते हो कमेडी थोड़े में डांसे थोड़े जेक्षट थोड़े बोड़ी चे लेकन बहुत मिलती है तो चीज देखना ले दर्शकान भी खिचदी भी बहुत है तो बहुत ही पहला तुसी और आप यहां कि में पापली भी आनला समा कमेडी देया यही को जड़ा कमेडी है जड़े रूंदे तो रूंदे तो पुझे द गुझे इन्सान भी जगा सकती है सर कहीं भी आप डांस करोगे, प्रफॉर्मस करोगे, एक तो डांस की तो पावर तो लोग फील कर सकते हैं, और उसके अंदर यह नहीं कि हर कोई बंदा डांसर ही है बैठा जो आपको देखने वाला हो, कुछ आपकी एक्ट होगा, उसके अंदर कमेडी पन भी होगा, तो अद कि मुझे कमेडी एक्टी दिया जाए कोई, मैं वह गंदा पसंद करूँगा, तो अल्ला जी मैं मतलब यह उन दर्शकन कह सकता है, बड़ी जल्दी वेद प्रकाज जी नोसी डांस दिवाने टू देवेच देख सकते हैं, ते डांस दिवाने टू देवेच, वेद के लिए मुझे देख पाएंगे, लेकिन होर के बच्चों के लिए मैं यह करना चाहूंगे कि अच्छी त्यारी करें, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आज मैं यहां से उठाओं, तो वो बच्चे भी कल को विर्प्रका सल्ला उन बच्चों के अंदर दिखिए, कलर टीवी पे यह एड़ी जो भी चैनल है, उनके उपर आएंगे और होच के तो अच्छी से अच्छी तैरी करें, अभी भी जा सकते हैं, क्योंकि अधिशन है 13 से शुरू अधाने की पर अधिशन जेप्र से स्टार्र है, और मैं वहां जा रहा हूं, तो मैं चाहता हूं कि होर के बच्च होते हैं, हम उनसे पैसे नहीं लेते हैं, अब तक मेरा ये सूल बनाया है, 1990 में मैं अपनी डांस क्लास की स्थाफना की थी, तो मैं जो भी इतने भी मेरे दर्स देख रहे हैं, बच्चा टलेंटर हैं, नहीं है तैलेंटर को मैं अपने अप डाल दूँगा, इसका दूगा लेकि मेरे क्लास में आज सकता है, जो पैसे नहीं दे सकता है, उसको मेरी तरफ से फिर ही डांस क्लास की कोचिंग है, और जो टलेंटर है, उनको मैं आगे ले जाने की पूरी दिल जान लगा दूँगा और मेहनत करा हूँगा. तो जान्दे जान्दे साड़िक दर्शका आवास से तुसी कोई सनिया देना चाहोगे, जलूर कहना चाहूँगा दर्शका को, कि हमारा जो ये शो चल रहा है, गलबार बिद मुलाकात में, आज रुपी जी शर्मा जी मेरे सामने बैटे हैं, और मैं आज आपके सामने आया ये सब इसलिए निए कि मैं स्टार बन चुका हूं तो इसलिए उनमे मुझे बलाया है, बहुत लोग आएंगे यहां, सब मेरे बाद भी आएंगे, और आते रहेंगे, अच्छे अच्छे आपको गैनस देंगे, लेकिन जो भी जो बोल के जाता है आपको, उसको ध्यान से और गोर से सीखना है और सुनना है, इस मुकाम पर कैसे पहुंचे है, उनकी लगन, उनकी मेहनत कैसे लेके गी है, वह आप लोग भी कर सकता है, तो अच्छे वह बैटा है, तो तो कल आप भी यहां बैठ सकते हो, लेकिन अपनी लगन और मेहनत के तोड़ कर, यही मैं वे जगास आपने बिनाया और इतना फेमस किया आपने, थेंक्यू सो मच्चू एसी आज साड़े ना डांस दी दुनिया दे में ताथ बाश्या वेद पकाश, अल्ला जी जिनन वसी सुने आते होना दी एक जिन्दीगी दे बारे चात्वी मरें, सो अगली बार एक धरी शक्सिया देना रूब रूब होँआगे ते जाना गया होना दे जिन्दीगी दे सारे राज ताथ तक हस्दे रूब ते बस्दे रूब सास्रीका